class 10th biology में चैप्टर नंबर 6 है रिप्रोडक्शन अर्थात जनन के लॉन्ग क्वेश्चंस को देखेंगे। प्रश्नों की कुल संख्या 10 दी गई है। विभिन्न प्रकार के अलैंगिक जनन का हमें सचित्र एवं संक्षिप्त विवरण देना है। जितने भी प्रकार के एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होते हैं उनका संक्षिप्त यानी छोटे रूप में वर्णन करते हुए हमें चित्र भी बनाना है। तो आइए इसका हम आंसर करते तो सबसे पहले आपको शुरुआत में ऐसे करना है, जीवों में अलैंगिक जनन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन चार निम्नांकित विधियों द्वारा संपन्न होता है, जिनमें पहला विधि है विखंडन फ्यूजन, दूसरा है मुकुलन बुडिंग, तीसरा है अवखंडन या पुनर्जनन फ्रेगमेंटेशन, चौथा है हमारा बीजाणु जनन एस्पोरुलेशन। तो ये चार निम्नांकित विधियों द्वारा अलैंगिक जनन संपन्न होता है। तो हमें चारों के बारे में बताना भी है चित्र के साथ, लेकिन ध्यान देना है काफ़ी संक्षिप्त रूप में बताना है। पहले हम विखंडन यानी फ्यूजन के बारे में वर्णन करेंगे। तो आपको विखंडन लिखना है और डैश देना है और यहाँ से करना है। विखंडन द्वारा ही मुख्य रूप से एक कोशिकीय जीव जनन करते हैं। कौन से एक कोशिकीय जीव जनन करते हैं, जिसमें जीवाणु, अमीबा, पारामेशियम, शैवाल आदि इसमें शामिल होते हैं। ठीक है, सामान्यतः विखंडन की क्रिया दो प्रकार से संपन्न होती है। एक होता है द्विखंडन, जिसमें एक जीव विखंडित होकर दो में बट जाते हैं, और दूसरा होता है बहुखंडन, जिसमें एक जीव खंडित होकर बहुत सारे जीवों में बट जाते हैं, जैसा कि यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया। एक पूरा एक जीव है का, और इससे देखिए कई तरीके के संतति निकले, और ये कौन से हैं, अमीबा में बहुखंडन होता है, अमीबा में द्विखंडन भी होता है। तो तो अभी हमने विखंडन को जाना। विखंडन क्या होता है? विखंडन दो प्रकार के होते हैं, द्विखंडन और बहुखंडन। तो हमें किन्हीं एक के बारे में लिखना है, दोनों के बारे में नहीं लिखना है, क्योंकि प्रश्न में काफ़ी संक्षेप में इसका आंसर देना है। अगर हम दोनों के बारे में लिखना चाहें तो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो हम लिखेंगे द्विखंडन क्या होता है। वैसे विभाजन जिसके द्वारा एक व्यष्टि से खंडित होकर दो का निर्माण होता है, तो ऐसी प्रक्रिया द्विखंडन या द्विविभाजन कहा जाता है। और ये एक कोशिकीय जीवों जैसे जीवाणु, पारामेशियम, अमीबा में संपन्न होता है। ठीक है, और ये सारे आपको नहीं लिखने हैं, बस ये क्या होता है, ये हो गया द्विविभाजन कहा जाता है। एक से खंडित होकर दो बन जाते हैं, और ये आपको पिक्चर ड्रॉ कर लेना है। पास से ये द्विविभाजन की प्रक्रियाएं हैं, और यहाँ पे खंडित होकर दो में ये बट गया है संतति अमीबा। ठीक है, एक से दो संतति अमीबा, ये पिक्चर आपको ड्रॉ कर लेना है। तो चलिए देखते हैं अलैंगिक जनन का जो दूसरा है। अब हम देखेंगे मुकुलन के बारे में। मुकुलन एक प्रकार का अलैंगिक जनन है जो जनक के शरीर के धरातल से कलियां फूटने या प्रवर्ध निकलने के फलस्वरूप संपन्न होता है। ये प्रक्रिया कहलाती है और ये कहलाती है मुकुलन, और ये एक कोशिकीय जीवों में और बहुकोशिकीय जीवों में भी संपन्न होता है। तो हम लिखेंगे एक कोशिकीय जीवों में मुकुलन। ठीक है, तो यहाँ तक हो गया एक कोशिकीय जीवों में मुकुलन। तो अब यहाँ से करना है केंद्रक युक्त मुकुलन जनकों के शरीर से विलग होकर नए जीव का निर्माण करता है, और यह अपने से परिपूर्ण होता है और यह तथा बिल्कुल स्वतंत्र होकर जीवन यापन करता है। ठीक है, तो इसमें मुकुलन यहाँ पे देखिए ये क्या है, एक जीव है, तो यहाँ से इसके जो बुड है और ये इसके उभार निकल रहे हैं, इसको बड कहा जाता है, मुकुल। और यही अलग होते हैं और ये एक नया जीव का रूप धारण कर लेते हैं और स्वतंत्र जीवन यापन करते हैं। खंडन या पुनर्जनन, फ्रेगमेंटेशन, ठीक है। तो इस प्रकार के जनन में क्या होता है, इस प्रकार के जनन में जीवों का शरीर किसी कारण या प्रकृति या कृत्रिम तौर पे अगर दो या दो से अधिक खंडों में टूट जाए तो खोआ हुआ भाग, जो खोए हुए भाग होते हैं वो विकास कर पूर्ण विकसित एक नया जीव बन जाते हैं। तो ये देखिए स्पाइनोगाइरा है, एक अलग कट गया तो एक नया पूरा बन गया। ये जीव है प्लेनेरिया, ये देखिए प्लेनेरिया है, इसका ऊपर वाला भाग नीचे वाला भाग कट गया तो इसका देखिए नीचे वाला पूरा आ गया और इसका ऊपर वाला पूरा आ गया, तो एक नया जीव रूप ले लिया और ये स्वतंत्र रूप से जीवन यापन करेंगे, ठीक है। तो ये पिक्चर आपको ड्रॉ कर लेना है इसमें से और ये आपको पूरा लिखना है यहाँ तक। अब इसके बाद चौथा जो है अलैंगिक जनन का विधि, बीजाणु जनन। तो हम यहाँ से करेंगे। निम्न श्रेणी के जीवों जैसे जीवाणु, शैवाल, कवक आदि में बीजाणु निर्माण अलैंगिक जनन की मुख्य विधि है, ठीक है। इन जीवों में संपन्न होता है। इस प्रकार के जनन में सामान्यतः सूक्ष्म थैली जैसी बीजाणु धानियाँ का निर्माण होता है, ठीक है। और इसके भीतर अनेक छोटे गोल हल्की रचनाएं बनती हैं जिसे बीजाणु या स्पोर कहा जाता है, वो को निर्माण करते हैं। ये पिक्चर आपको ड्रॉ कर लेना है।
इसके बाद दूसरा प्रश्न देखिए, ऊतक संवर्धन कैसे संपन्न होता है, कायिक प्रवर्धन के लाभों का उल्लेख हमें करना है। तो देखिए ऊतक संवर्धन, ऊतक संवर्धन जो है कायिक जनन का ये आधुनिक तरीका है, ठीक है। तो देखिए कैसे संपन्न होता है, आपको यहाँ से करना है। कायिक संवर्धन में स्वस्थ वांछित पौधे से ऊतक का एक छोटा टुकड़ा काट लिया जाता है, इसे किसी बर्तन में रखा जाता है और पोषक पदार्थ के घोल में इसे रखा जाता है। उपयुक्त तापमान, आर्द्रता एवं अन्य अनुकूल स्थितियों में ऊतक का एक टुकड़ा एक असंगठित पिंड बन जाते बन जाता है, जिसे क्या कहा जाता है, केलस कहा जाता है। इस केलस का इस्तेमाल भावी विभाजन किया जाता है। केलस के एक छोटे भाग को पृथक कर यानी अलग कर अलग हार्मोन युक्त माध्यम में रखा जाता है, जो यहाँ विकसित एवं विभेदित होकर पादपक बनते हैं और इन पादपों को ज़मीन या गमले में प्रत्यारोपण यानी लगा दिया जाता है। वहाँ से ये विकसित होकर स्वतंत्र वयस्क पौधे बनते हैं, ठीक है, जो अपने जनकों से ही समान होते हैं। और इस तरह ऊतक संवर्धन कायिक संवर्धन का एक आधुनिक तरीका है। क्या समझ में आया? यानी कायिक प्रवर्धन जो होती का एक भाग यानी उसी के एक पौधे के टिश्यू को काट कर एक पोषक वाले बर्तन में रख दिया जाता है, वहाँ से उसके टिश्यू को हार्मोन युक्त भाग में रखकर, ठीक है, माध्यम में रखकर फिर अलग उसे लगा दिया जाता है, एक नया प्लांट बन जाता है जो क्या कहलाता है, ऊतक संवर्धन कहा जाता है। अब इसके बाद हमें लिखना है कायिक संवर्धन के क्या लाभ हैं।
तो कायिक प्रवर्धन के लाभ लिखेंगे, लेकिन इसका मतलब होता क्या है कायिक प्रवर्धन में? प्लांट के किसी भाग को अगर काट के लगा दिया जाए तो वो आसानी से लग जाता है, तो उसे ही तो कहा जाता है कायिक प्रवर्धन। जैसे गुलाब का पौधा, अंगूर का पौधा, इसके इसके पार्ट्स को अगर काट के कोई दूसरे जगह लगा दे तो वो आसानी से लग जाता है। तो इससे क्या होता है, समय की बचत होती है, कम समय में ज़्यादा प्लांट इसे लग जाएंगे। तो हमें इसके लाभ को बताना है। तो ऐसे हम लिखेंगे, कायिक प्रवर्धन के लाभ निम्नलिखित है। पहला, कम समय में ज़्यादा पौधे का उत्पादन, कम खर्च एवं लागत में नए पौधे का विकास, बीज उत्पन्न क्षमता ना करने वाले प्लांट को भी इससे लाभ मिलता है क्योंकि बीज की आवश्यकता नहीं पड़ती। रख रखाव परिवहन में आसानी होती है, रख रखाव करना, परिवहन एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाना तो काफ़ी आसानी होती है। तो यही है कायिक प्रवर्धन के लाभ।
इसके बाद देखिए आगे बढ़ते हुए तीसरा प्रश्न क्या है, परागकण से लेकर बीज बनने तक की क्रिया को संक्षेप में हमें बताना है। तो ये प्लांट में लैंगिक जनन कहलाता है, जिसमें मेल भाग पुंकेसर और फीमेल भाग अंडाशय यानी बीजांड इसमें शामिल होता है। तो कैसे बनता है परागण द्वारा बीज, हमें पूरी प्रक्रिया का वर्णन करना है, लेकिन ध्यान देना है यहाँ पे संक्षेप में करना है हमें। तो इस तरीके से आपको लिखना है, जब पराग कणों के परागकोश से निकलकर उसी पुष्प या उसी जाति के दूसरे पुष्प के वर्तिकाय तक पहुंचने की क्रिया क्या कहलाती है, परागण कहलाती है। और ये दो तरीकों से संपन्न होता है। पहला होता है स्वपरागण यानी अपने से, दूसरा होता है परपरागण यानी दूसरे से, दूसरे कारकों से, जैसे हवा से, कीट से, ठीक है, जो परागकण होते हैं पराग उसमें पहुंच जाते हैं, ठीक है, यानी वर्तिकाग्र पर वो पहुंच जाते हैं परागकण। तो ये पहुंचने के बाद क्या होता है कि पराग कणों के वर्तिकाग्र तक पहुंचने के बाद निषेचन की क्रिया होती है, निषेचन प्रारंभ होता हो जाता है, जिससे पराग नलिका से नर युग्मक निकलकर बीजांड में अवस्थित मादा युग्मक से क्या करता है, संगलित हो जाता है और निषेचन के बाद युग्मक विभाजन होकर भ्रूण के रूप में विकसित हो जाते हैं। निषेचन के बाद अंडाशय फल, अंडाशय कहाँ, फल में और बीजांड में बीज विकसित हो जाते हैं और इस तरीके से बीज हमें प्राप्त हो जाता है। ठीक है, तो ये काफ़ी आसान और काफ़ी बेहतरीन इसका आंसर है, आपको यही नोट डाउन कर लेना है। अगला प्रश्न है हमारा, देखिए चौथा, पादप में प्लांट में लैंगिक सेक्सुअल और इलैंगिक एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के विभेद हमें बताना है। तो लैंगिक जनन में कौन आ जाएगा, लैंगिक जनन में परागकण से जो बीज हमने अभी देखा वो लैंगिक जनन में आ जाएगा, इसमें मेल और फीमेल पार्ट होते हैं। अलैंगिक जनन में कौन आ जाएगा, कायिक प्रवर्धन हो जाएगा। ठीक है, कायिक प्रवर्धन हो गया, ऊतक प्रवर्धन हो गया। प्लांट के किसी भाग को हम दूसरे स्थान पे लगा देते हैं, उसमें बीज की आवश्यकता नहीं पड़ती, तो नए पौधे बन जाते हैं। यही होता है पराग में, तो यही होता है प्लांट में लैंगिक और अलैंगिक जनन। तो आइए इसको हम विभेद लिखते हैं।
तो सबसे पहले आपको लिखना है पादपों में प्लांट में लैंगिक और अलैंगिक जनन में अंतर निम्नलिखित है। लैंगिक जनन, अलैंगिक जनन। इसमें देखिए क्या है, लैंगिक जनन नर और मादा युग्मक से होता है, जिसमें पादप के बीजों एवं बीजाणुओं का उपयोग होता है। ठीक है, इसमें मेल और फीमेल होते हैं। और वहीं अलैंगिक जनन की बात की जाए, अलैंगिक जनन में पौधे बिना बीजों के ही नए प्लांट उत्पन्न कर सकते हैं। दूसरा देखिए, लैंगिक जो जनन होता है नर अंग पुंकेसर और स्त्री अंग स्त्री केसर, ठीक है, इसमें सभी शामिल है, बीजांड शामिल है, अंडाशय शामिल है, वो सारे हैं, मादा जनन अंग शामिल होते हैं। और वहीं देखिए इसमें नए पौधे कायिक प्रवर्धन द्वारा, ऊतक संवर्धन द्वारा संपन्न कराकर नए प्लांट, नए संतति आसानी से हम प्राप्त कर सकते हैं। इस बीज द्वारा नर और मादा की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो यही है प्लांट में लैंगिक और अलैंगिक जनन में अंतर। इसके बाद देखिए अगला प्रश्न पांचवा, पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का एक स्वच्छ नामांकित चित्र हमें बनाना है। तो ये आपको चित्र बना लेना है एक पुष्प की अनुदैर्ध्य काट का पुष्पासन को दर्शाते हुए, ठीक है। तो जो जो अंग यहाँ पे दिखाए गए हैं, नीचे वाले ये फीमेल अंग है और ऊपर वाले मेल अंग है। देखिए इसमें क्या है, ये पुंकेसर, ये कौन कहलाता है, ये पुरुष अंग कहा जाता है, ठीक है। और स्त्री केसर में ये सारे आ गए, वर्तिका है, वर्तिका, और नीचे आ जाएगा बीजांड, अंडाशय बीजांड, ठीक है। तो बस यही आपको ड्रॉ कर लेना है पिक्चर। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक छः क्या है, यौनारंभ या प्यूबर्टी के समय किशोर बालिका, बालक बालिकाओं के शरीर में होने वाले परिवर्तन का हमें वर्णन करना है, यानी प्यूबर्टी के समय कौन-कौन से परिवर्तन होते हैं वो हमें वर्णन करना है। तो सबसे पहले आपको ये लिखना है किशोरावस्था में होने वाले परिवर्तन की अवस्था यौनारंभ या प्यूबर्टी कहलाता है। ये परिवर्तन अंतःस्रावी ग्रंथियों द्वारा स्रावित हार्मोन के कारण होता है, ठीक है। और ये लिखने के बाद आपको कहाँ से प्रारंभ करना है, यहाँ से प्रारंभ करना है। किशोरावस्था में होने वाले कुछ परिवर्तन बालक या बालिकाओं में एक समान होते हैं, ठीक है। और जैसे में यहाँ पे जो परिवर्तन होते हैं वो यहाँ पे दिया गया है और ये लिखते हुए आपको यहाँ तक लिखना है, ठीक है। इसमें दोनों शामिल होना चाहिए, बालक और बालिकाओं के परिवर्तन दोनों शामिल है, यहाँ तक आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखिए सातवां प्रश्न क्या है, पुरुष के आंतरिक इंटरनल जो अंग होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं, सेक्सुअल अंगों का हमें वर्णन करना है। तो काफ़ी आसान सवाल है लेकिन थोड़ा सा लंबा है, कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको यहाँ से प्रारंभ करना है, ये सारे आंतरिक अंग कहे जाते हैं पुरुषों के। यहाँ से लिखना है पहले, नर जननांग के दो वृषण, दो टेस्टिस, कई शुक्र उपवाहिकाएं, प्रत्येक वृषण से समृद्ध यानी जुड़ी हुई अधिवृषण, एवं शुक्रवाहिनी, शुक्राशय, मूत्रमार्ग तथा शिशन एवं कुछ सहायक ग्रंथियाँ शामिल होती हैं, ठीक है। अब इसके बाद देखिए इसमें जो जो नाम दिए गए हैं, वृषण हो गया, टेस्टिस, उपवाहिकाएँ हो गया, अधिवृषण हो गया, शुक्रवाही, मूत्रमार्ग, शिशन, इन सब के बारे में अपने से आपको तैयार करना है। जैसे वृषण के बारे में यहाँ तक हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या लिखना है, उप शुक्र उपवाहिकाओं के बारे में, फिर अधिवृषण के बारे में, ऐसे ऐसे करना है आपको, ठीक है। तो ये अपने से आप तैयार कर सकते हैं। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक आठवां क्या है, स्त्री के लैंगिक चक्र का हमें वर्णन करना है। तो हम यहाँ से करेंगे, स्त्रियों में लैंगिक चक्र तथा अंडाणुओं के निषेचन न होने के बाद की क्रिया है, तो हम यहाँ से प्रारंभ करेंगे और ये लिखते हुए आपको यहाँ तक लिखना है, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक, और आप चाहे तो थोड़ा सा ये भी इसमें शामिल कर सकते हैं यहाँ तक। इसके बाद देखिए प्रश्न क्रमांक नौ क्या है, जनसंख्या नियंत्रण पॉपुलेशन कंट्रोल के व्यवहार में लाए जाने वाले विभिन्न उपायों का हमें वर्णन करना है। तो इसका आंसर हम करेंगे, जनसंख्या नियंत्रण के उपाय निम्नलिखित हैं। पहला उपाय लिखना है प्राकृतिक विधि, इसमें से आपको लिखना है यहाँ तक। दूसरा उपाय लिखना है यांत्रिकी विधि, ठीक है, यांत्रिकी विधि में आपको यहाँ तक लिखना है मेल का, और ये इसमें फीमेल का आपको यहाँ तक लिखना है, ठीक है। इस विधि का नाम जो उपकरण उपयोग किए जाते हैं इन दोनों के नाम हो गया मेल के लिए और ये फीमेल के लिए। अब इसके बाद देखिए, इसके बाद है आपका रासायनिक विधि। तो रासायनिक विधि में आपको यहाँ तक लिखना है, ठीक है, बस ये गोलियों का प्रयोग किया जाता है गर्भ निरोधक निरोधक। अब इसके बाद सर्जिकल विधि या नसबंदी कराकर, इसमें पुरुष का भी शामिल है और स्त्रियों का यहाँ पे शामिल है, ठीक है। और लास्ट में आप ये भी चाहे तो लिख सकते हैं सामाजिक जागरूकता। इसके बाद इसके बाद इस सेशन का आखिरी सवाल देखिए, लैंगिक जनन संचारित रोग क्या है, तो ये बताना है हमें। तो लैंगिक जनन संचारित रोग एसटीडी से कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आपको प्रारंभ करना है और यहाँ से प्रारंभ करना है और यहाँ तक लिखना है, ठीक है। लिखने के बाद आपको फिर लिखना है मनुष्य में होने वाले प्रमुख लैंगिक जनन संचारित रोग निम्नलिखित हैं, बैक्टीरिया द्वारा, वायरस द्वारा, प्रोटोजोआ द्वारा, ये तीनों रोग हो गए।